दिवाली इंडिया में मनाई जा रही है, लेकिन पटाखे जो है वो मैनचेस्टर में फोड़े जा रहे हैं, क्योंकि एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक नए नए बॉम्ब जो हैं वो फैंस के सर पर गिराए जा रहे हैं और नई नई अपडेट्स, नई नई थ्योरीज निकलकर सामने आ रही हैं। बट उस सब पर जाने से पहले भाई हमारे एक एक व्यूअर को, चाहे आपने सब्सक्राइब किया है चाहे नहीं किया है, दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं आपको और आपके परिवार को मेरी ओर से। एक बहुत ही फेमस कहावत है कि घर आती लक्ष्मी को कभी ना नहीं कहते, तो ट्वेल्थ मैन गेमिंग ऐप आपको अपॉर्चुनिटी दे रहा है बहुत सारा पैसा जीतने की, और इस दिवाली आप अपने लिए और अपने घर वालों के लिए कुछ अच्छा कर सकते हैं। यहाँ पर आप सभी को पता है कि Premier League सीजन चालू है, ला लीगा सीजन चालू है, कल चैंपियंस लीग भी आ रही है और साथ ही साथ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी शुरू हो चुका है। कल बहुत ही शानदार तरीके से हमने पाकिस्तान के अगेंस्ट गेम जीता है और उस गेम में बहुत सारे लोगों ने ट्वेल्थ मैन गेमिंग ऐप पर बहुत सारा पैसा जीता है। तो आप भी जीत सकते हैं, आपको कुछ नहीं करना है, टीम बनानी है, मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने हैं। मोबीक्विक के थ्रू अगर आप यहाँ पर दो सौ रुपीस का मिनिमम बैलेंस ऐड करोगे अपने वॉलेट में तो हंड्रेड रुपीस का कैशबैक भी मिलेगा यूजिंग द कूपन कोड. और अगर आप एक्स्ट्रा बैलेंस और ऐड करना चाहते हो तो आप मेरा कूपन कोड one MUFC use कर सकते हो और वहां से आपको सौ रुपए का अश्योर्ड कैशबैक जो है वो अपने वॉलेट में मिलेगा। तो देरी मत करिए, इस फेस्टिव सीजन और ज्यादा खुशियां लेकर आइए अपने लिए और अपने परिवार के लिए, और आज ही twelfth man gaming app download करके अपना फैंटेसी जो स्किल्स हैं आपकी उसको आजमाइए। लेकिन इसको भाई हिसाब से ही खेलना, क्योंकि इसकी लत लग सकती है और भाई लत किसी भी चीज की काफी बुरी है अनटिल अनलेस वो वन एम यू एफ सी का कंटेंट ना हो। तो वीडियो में चलने से पहले थोड़ा सा बात कर लेते कि आखिर ये स्टोरी है क्या। तो आप सबको पता है Ronaldo ने वॉकआउट किया था स्पर्स के अगेंस्ट, उसके बाद उनको chelsea वाले गेम में सस्पेंड किया था। फिर उनके दोस्त जो क्लोज हैं एडू एग्वायर ने, उन सब ने ये रिपोर्ट डाली थी कि Ronaldo कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट करना चाहते हैं, ऐसा है वैसा है। उसी के रिगार्डिंग आज एथलेटिक की रिपोर्ट आई है, लॉरी विटवेल ने एक पूरा डिटेल्ड आर्टिकल लिखा है कि आखिर करंट सिनेरियो है क्या। तो उसमें लॉरी विटवेल कह रहे हैं कि Ten Hag Ronaldo को अभी भी क्रूशियल प्लेयर मानते हैं, बट उसके साथ वो Ronaldo से ये चीज डिमांड कर रहे हैं कि Ronaldo अपने थोड़े बिहेवियर में फ्लेक्सिबिलिटी लेकर आए, और अगर Ronaldo ये चीज एक्सेप्ट करने को तैयार है कि वो हर एक गेम में स्टार्ट नहीं करेंगे और बहुत सारे गेम्स में उनको बेंच पर रहना पड़ेगा या फिर बेंच से आकर वो डिमांड करते हैं कि Ronaldo गेम बदलें, और अगर Ronaldo इस चीज के लिए रेडी हो जाते हैं तो Ronaldo जिस तरीके से Ten Hag चाहते हैं उस तरह से बहुत ही परफेक्टली टीम में फिट इन कर सकते हैं। लेकिन अगर Ronaldo अपना थोड़ा सा जो टाइम है वो फ्लेक्सिबल नहीं करना चाहते एंड Ronaldo क्लब छोड़ने के लिए बहुत ही ज्यादा एक्चुअली एग्रेसिवली पुश करेंगे अगर Ten Hag को, तो Ten Hag उनको जाने से नहीं रोकेंगे। But at the same time ये जो कॉन्ट्रैक्ट है Ronaldo का, Ronaldo is the highest paid player for Manchester United, और इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो लास्ट ईयर की रिपोर्ट लॉरी विटवेल ने डाली उसमें यह लिखा है कि इन्फॉर्म किया था manchester united ने कि हाँ Ronaldo जा सकते हैं, chelsea को वो नहीं बेचना चाहते थे, लेकिन अदर देन chelsea किसी और क्लब ने अपना जो है इनपुट नहीं दिखाया Ronaldo को लाने के लिए। चैंपियंस लीग क्लब की बात मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, because ultimately Ronaldo wanted to play in the Champions League. Ronaldo यहाँ तक रेडी हो चुके थे कि वो पे कट लेंगे, लेकिन जो सऊदी क्लब है अल हिलाल, उसके अलावा कहीं से Ronaldo के लिए ऑफर नहीं आया था किसी चैंपियंस लीग क्लब की ओर से। तो थोड़ा सा यहाँ पर अब जो है वो आप कह सकते हो कि क्लब ड्रिवन एजेंडा भी है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि क्लब्स जो है इंटरेस्टेड नहीं थे, क्लब्स इंटरेस्टेड थे, but at the same time आपको ये भी मानना पड़ेगा कि क्लब उस वेज स्ट्रक्चर पे अवेलेबल नहीं थे जिस वेज स्ट्रक्चर पे Ronaldo हैं अभी। Also at the same time हर एक क्लब Ronaldo को लाना चाहता है, बट वो अपने प्रोजेक्ट के साथ ध्यान में रखते हुए करंट डेवलपमेंट को रोकना भी नहीं चाहता। तो ये भी एक काफी मुश्किल you know period था और या पीरियड है अभी Ronaldo के लिए कि आखिर अगर विंटर विंडो में भी यूनाइटेड उनको मार्केट में अवेलेबल कर देती है और अगर वो वेज कट लेने को तैयार भी हो जाते हैं, तो आखिर कौन से ऐसे वो क्लब्स होंगे जो कि Ronaldo के लिए जा सकते हैं। बहुत सारे लोग कहेंगे यहाँ पे chelsea एक ऑप्शन हो सकता है, शायद chelsea आ जाए, बट I don't think कि यूनाइटेड chelsea को वापस से सेल करेगी, बिकॉज आप देख रहे हो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो टॉपिक ऑफ आर्ग्यूमेंट मेरा तब था वही टॉपिक ऑफ आर्ग्यूमेंट मेरा अभी भी है that यूनाइटेड chelsea को नहीं सेल करेगी because we are in direct fight for the top four contention. उसके अलावा अगर मैं बात करूँ, napoli जिस तरीके से खेल रही है, उनके पास रेस्पेडोरी है, उनके पास विक्टर ओसिमेन है, तो मुझे नहीं लगता कि napoli एक ऑप्शन है। Roma could be one of those option, लेकिन इकलौता ऑप्शन जो थोड़ा रियलिस्टिक है और जो चैंपियंस लीग फुटबॉल बेसिकली अगले साल भी प्रोवाइड करेगा, तो दैट इज स्पोर्टिंग सीपी, जिसको Ronaldo ने खुद ठुकराया था, या फिर मैं ये कहूँ पब्लिकली आकर मना किया था कि नहीं अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मैं पोर्चुगल जाने का नहीं सोच रहा हूँ। और सही बताऊं ना, even I don't want Ronaldo to leave the European football, मतलब टॉप फाइव लीग, बिकॉज हम उनको डेली खेलता देखना चाहते हैं, मतलब एवरी मैच डे पर। बट उसके साथ ही साथ हमें ये भी एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि ये इस पॉइंट ऑफ टाइम पे शायद पॉसिबल ना हो, considering the age and considering के हर जो क्लब है वो अभी किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है और अभी उनके पास जो लोग हैं you know अपने क्लब में काम करने वाले, उनका वर्किंग मॉड्यूल क्या है। एक पॉइंट यहाँ पर यह भी आया है कि यूनाइटेड और Ronaldo म्यूचुअल अपने एक कंक्लूजन से कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट भी कर सकते हैं, लेकिन इन दैट केस जो भी रिमेनिंग वेज स्ट्रक्चर है Ronaldo का जो एक्चुअल अमाउंट होगा टर्मिनेशन का, उसमें कंपनसेट करके Ronaldo और, और यूनाइटेड अगर म्यूचुअली एग्री कर जाते हैं तो एक लेसर अमाउंट पे ये चीज की जा सकती है। At the same time Ronaldo अभी विंटर विंडो में एक्सट्रीम वेज कट लेने को भी तैयार है। बट टॉपिक ऑफ डिस्कशन या फिर मैं टॉपिक ऑफ आर्ग्यूमेंट अगर लाऊं अगर इस पूरे कॉन्वर्जेशन में, तो यही है कि आखिर होगा कौन सा वो क्लब जो ये चीज करने को तैयार है। एंड इन माय ओपिनियन जो Ten Hag डिमांड कर रहे हैं Ronaldo से वो भी गलत नहीं है अब उनके पर्सपेक्टिव से, because I think winter window में जाकर अगर हम एक फॉरवर्ड लेकर आ रहे हैं जिसकी पॉसिबिलिटी बहुत कम बताई है लॉरी विटवेल ने, तभी एक फॉरवर्ड अवेलेबल होगा या हम लेकर आएंगे जब Ronaldo के फ्यूचर पे हमें CLARITY मिलेगी। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे नंबर नाइन के ऑप्शन के तौर पर आपके पास Ronaldo मार्शल ही है, क्योंकि Rashford को मैं एज ए नंबर नाइन ट्रीट ही नहीं करता ना मैं मानता हूं। एंड इवन अगर मैं देखूं ना तो जब मार्शल अवेलेबल हो जाएंगे तो I don't think Rashford को आप ज्यादा टाइम देखोगे नंबर नाइन की पोजीशन पे, because अभी Sancho का जिस तरह का फॉर्म चल रहा है भाई, he needs to be dropped और उस पॉइंट ऑफ टाइम पर आपको Rashford को लेफ्ट हैंड साइड पे डालना पड़ेगा। इवन I would want कि हमें गर्नाचो या एलेंगा में से कोई देखने को मिले कुछ कुछ गेम्स में। लेकिन यहां पर अब ग्लेजर्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट यहां है। क्यों है? क्योंकि अब ग्लेजर्स को किस चीज को या किस इंसान को प्रायोरिटाइज करना है वो उनके हाथ में। आप Ronaldo का करियर खराब नहीं कर सकते इस पॉइंट ऑफ टाइम पे, because अब तो देखो वर्ल्ड कप तो आने ही वाला है, वर्ल्ड कप का कोई डिस्कशन ही नहीं बचा, लेकिन उसके जो आखिरी के डेढ़ दो साल है I think उसको अपनी फुटबॉल एंजॉय करने के लिए मिलनी चाहिए। एंड यूनाइटेड में अगर इस तरीके का उसको ट्रीटमेंट मिल रहा है, या फिर मैं ये कहूँ इस तरीके का अप्रोच है अगर जहां वो मैनेजर के प्रोजेक्ट प्लान में नहीं है, या फिर मैं ये कहूँ कि मैनेजर के प्रोजेक्ट प्लान में तो है बट लेकिन ऐसा साइड किक है, तो कहीं ना कहीं फिर ग्लेजर्स को रिस्पेक्टफुली Ronaldo को ये चीज कह देनी चाहिए कि you know अगर आपके पास अवेलेबल ऑफर है किसी क्लब से जो कि हमें हर्ट नहीं करेगा, you are free to leave, and आपको हम रिस्पेक्टफुली जो भी आपका वेजेस रिमेनिंग है, जो भी कॉन्ट्रैक्ट आपका फुलफिल करता है, डिमांड करता है, हम उसको देने के लिए तैयार हैं। क्योंकि ग्लेजर्स के बारे में भी एक रिपोर्ट आई है कि एक बार फिर जूम कॉल पे भाई फैंस जो सपोर्टर्स एसोसिएशन है उसके साथ यहाँ पर एक जूम कॉल चार घंटे की वापस से रखी गई थी, जिस जहां पर फैंस ने बहुत ही तीखे सवाल रखे हैं जोल ग्लेजर्स के सामने कि भाई आपने लास्ट ईयर 130 मिलियन का लॉस झेला है और यहां पर आप उसके बाद डिविडेंड्स निकाल रहे हो 33 मिलियन के, उसमें से भी आपने शेयर होल्डर्स को भी पैसा दिया और मेजर चंक जो उस अमाउंट का था वो आपने अपने पास लिया है। तो कैसे एक क्लब जो कि अभी इतने खराब स्थिति में है, जिसने Premier League जब से शुरू हुई है उसके बाद से कभी इतना खराब टाइम देखा नहीं है, ना फाइनेंशियली ना फुटबॉलिंग वाइज, उनके ओनर्स कैसे ऐसा कर सकते हैं?
और ये जो ये जो कॉन्फिडेंशियलिटी है ना इन पूरे कॉन्वर्जेशंस की, क्योंकि ये तीसरी मीटिंग थी between the supporters you know association and आपके जो ओनर्स हैं, लेकिन अभी तक उसकी कोई भी डिटेल पब्लिसाइज नहीं की गई है। तो फैन बेस के पास तो कोई CLARITY है ही नहीं कि आखिरकार हमारे ओनर्स ने क्या पॉइंट रखा है, कि उनका क्या रीजन है डिविडेंड्स निकालने का, और वो कैसे ये जो हमारा old trafford का जो वादा किया गया था, आपको याद है सुपर लीग के बाद, कि हम अपनी जो ट्रेनिंग फैसिलिटीज है उनको इम्प्रूव करेंगे, ओल्ड जो old trafford का जो स्ट्रक्चर है, old trafford का जो आप कह सकते हो एक रिवैम्प है, हम वो होता देखना चाहते हैं, उस पर भी कोई लेटेस्ट अपडेट नहीं आई है। उन सारे टॉपिक्स पर भी you know CLARITY मांगी है फैन फैन क्लब ने एंड सपोर्टर्स एसोसिएशन ने, लेकिन किसी भी तरीके से हमें उस चीज के बारे में कोई डिटेल नहीं पता है। जो डिटेल पता है वो ऊपर ऊपर से लॉरी विटवेल ने जो अपनी रिपोर्ट में लिखी है वही है। नाउ आप सबको पता है कि कितना ज्यादा अभी हवा में चीजें उड़ रही हैं कि यार आपके सर जिम जिम रेडक्लिफ जो है वो यूनाइटेड को बाय करना चाहते हैं, लेकिन ग्लेजर्स बेचने को तैयार नहीं, और अगर ग्लेजर्स बेचने को तैयार हैं तो वो सो एंड सो अमाउंट पर बेचने को तैयार है, जो कि रियलिस्टिकली अगर मैं बात करूं अदर देन कोई सऊदी या फिर कोई you know अरब जो क्लब मतलब बेसिकली ओनर्स हैं उनके अलावा कोई पे नहीं कर सकता, क्योंकि वो बहुत ही अनरियलिस्टिक डिमांड्स है। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पर जो भी लोग ये समझ रहे थे कि ग्लेजर्स का जाना लगभग तय है, मैं तो मैंने तब भी ये बोला था कि अगर वो जाएंगे भी तो भी आपको कम से कम पंद्रह महीने का इंतजार करना पड़ेगा या अट्ठारह महीने का इंतजार करना पड़ेगा। और वही चीज आप होती देख रहे हो कि हाल फिलहाल में ग्लेजर्स के एंड से ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं आ रही है जहां पर आप ये कह सको that they are leaving the club. Also एक और चीज है जो Ronaldo के रिगार्डिंग रिपोर्ट में आई है कि Ronaldo ट्रेनिंग पर वापस अभी इसलिए नहीं लौटे क्योंकि आज मतलब मंडे को जो है वो एक्स्ट्रा ऑफ दिया गया है टीम को, because वो अवे ट्रेवल करके गए थे और दस दिनों के अंदर चार गेम तीन गेम ऑलरेडी खेले हैं यूनाइटेड ने, तो प्लेयर्स भी काफी ज्यादा टायर्ड हैं और अभी आपको पता है कि अब हमें होम पर ही खेलना है, तो इसीलिए चौबीस घंटे का एक एक्स्ट्रा जो ब्रेक है वो दिया गया है। देखने वाली बात ये होगी कि जब टीम लौटेगी ट्रेनिंग पिच पे तब क्या होगा एंड क्या Ronaldo को इन्वॉल्व किया जाएगा, क्योंकि आपने सुना है कि शेरिफ के अगेंस्ट भाई बोला है खुद Ten Hag ने that Ronaldo will be involved, लेकिन उससे पहले he wants a clarity from Ronaldo's end कि क्या वो आगे चलकर भी कुछ ऐसा करने वाले हैं, और अगर वो करने वाले हैं तो it's better for his sake and better for the team sake कि Ronaldo को उनकी डिजायर्ड चीज दी जाए, जो कि है अगर वो चाहते हैं क्लब से बाहर निकलना तो वो, और Ten Hag को एक स्टेबल सिस्टम दिया जाए जहां पर दोबारा कोई ऐसी हरकत ना हो जिससे कि यंगर प्लेयर्स जो हैं या फिर जो बाकी प्लेयर्स हैं जो कि ऐसा ही कुछ करना चाहते हैं या कर सकते हैं वो ऐसा करने की जरूरत करे। तो यही है। बाकी मैं वापस से वीडियो के एंड में आपको याद दिलाना चाहूंगा कि लास्ट ईयर हम दिवाली के टाइम पे थे भाई सिर्फ और सिर्फ फाइव के फैमिली, और यहाँ पर इस पॉइंट ऑफ टाइम पर हमने थर्टी फाइव पॉइंट फोर के की फैमिली बिल्ड की है, all thanks to you guys. और अगर आपको इंफॉर्मेशन, डिटेल्स एंड कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंड एट द एंड भाई सभी को मेरी ओर से दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं।